बिग बोस सीजन 13 का ये विनिंग मूवमेंट बाके में बहुत ही जादा खास रहा जाबर आपको बता दें कि टॉप टू कंटेस्संस रहे सिधार शकला और आसम रियाज इस दोरान इन दोनों ने पहले तो घर की लाइटस ओफ की और फिर मुखेदवार से होते हुए वो ग्रैंट फिनाले के विग बोस के स्टेज पर पहँच चुके इसके बाद सिधार शकला और आसम रियाज में सी किसी एक को बना था विनर आपको बता दें कि सल्मान खान ने बहुत ही जादा यहाँ पर टाइम लगाया और इन दोनों के दिल की धड़कने बड़ी हुई थी मन में यही विज़ार चल रहा था कि आखिर आखिर विनर कौन होगा सिधार शकला या फिर आसम रियाज सिधार शकला अपने आपको सोच रहे थी काफी टेंस नजर आ रहे थे तो हैं आसम रियाज भी काफी नर्वस दिख रहे थे और उनकी टेंशन की चेहरे पर एक मुस्कराहट के साथ साथ तोर पर नजर आ रही थी कभी सिधार शकला का हाथ लेकर खुद को इची कर ते तो कभी आसम का कभी अपना शॉलर चटका ते तो कभी कुछ और फिर सलमान खान यहाँ पर उन दोनों के हाथों को जुला तर हुए भी दिखे और फिर बाद में सलमान खान ने पहले आसम का हाथ उपर किया और फिर जट से सिधार शुकला का हाथ उपर किया सभी को फिर ज़र लगा कि सल्मान खान एक पर फिर से वजाख ही कर रहे हैं लेकिन सल्मान खान को लगा कि किसी को याकीन ही नहीं हो रहा है तो उन्होंने जट से जोर से बोला That the winner is सिधार शुकला सिधार शुकला की खुशी साफ तो पर नज़र आई और वो काफ़े रिलाक्स नज़र आई तो मैं यासिम रियास में सिधार के इस जीट से काफ़े खुश दिखे और उन्हें मिली सीजन 13 की वो बेबी वाली ट्रोफी और वीवो की टरप से उन्हें मिला एक फोल अगर आपको इस स्टोरी पसंद आई तो सिलाइक को शेक करें साथ ही अपने वियूस हमें कमिन करके ज़रूर बताएं